हे दोस्तों, welcome है आपका फैंटेसी एक्सपर्ट न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। आयरलैंड और इंग्लैंड आयरलैंड और इंग्लैंड के बीच में जो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस की सीरीज़ है उसको हम लोग कवर कर रहे हैं। दो ही टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस हैं, तीन अभी ओडीआई सीरीज़ जो है वो कंप्लीट हुई है जहां पर इंग्लैंड वीमेंस ने विन किया, लेकिन लास्ट वाला जो मैच था जो डीएलएस लगा था वहां पर आयरलैंड वीमेंस ने जो है वो विन किया था। तो हम लोग कैसे अपनी टीम बनाई पाएंगे उसको हम लोग डिस्कस करेंगे और मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग इस मैच में ग्रैंड लीग में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि एक एक प्लेयर का रोटेशन ही आपको करना है, ज़्यादा प्लेयर्स का रोटेशन नहीं करना है और आप लोग ग्रैंड लीग में इजीली रैंक जो है वो लगा लेंगे। वेन्यू वही है, Castle Avenue Dublin के अंदर ही ये मैच हो रहा है, तो पिच में ज़्यादा कुछ चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। और फाइनलाइज टीम के लिए आप लोग Telegram चैनल से मेरे जरूर जुड़िएगा, at the rate fantasy expert news search करके ज्वाइन कर सकते हैं। Pitch report की मैं बात करता हूँ, वैसे तो विमेंस में सिक्स मैचेस हुए हैं, फाइव टाइम चेजिंग टीम और एक ही बार बैटिंग फर्स्ट वाली टीम ने विन किए हैं। विकेट्स किसको मिले हैं इसको जानने के लिए हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ की आ, कुछ चीज़ें हैं जो आपको जानना जरूरी है। मैं अपना फेस यहाँ से जल्दी से हटाता हूँ, ठीक है। आ, आप लोगों को मैं बताता हूँ। देखो मेंस के मैचेस जो हो रहे हैं ना, आयरलैंड, पाकिस्तान, जिम्बाब्वे ये खेली है तो वहाँ पर ठीक ठाक स्कोर बना है, ठीक है। लेकिन जैसे ही विमेंस के गेम आए, यहाँ पर बांग्लादेश वुमेन्स का हो गया, फिर यहाँ से आयरलैंड वुमेन्स खुद खेली तो हंड्रेड भी क्रॉस नहीं कर पाई, ठीक है। तो that means कि यहाँ पर स्कोर्स विमेंस के अंदर बहुत ज़्यादा नहीं बनते हैं। और क्या होता है कि यहाँ पर विकेट्स जो मिलते हैं वो स्पिनर्स को। वैसे तो आप लोग मेंस में देखेंगे तो पेसर्स जनरली डोमिनेट कर रहे हैं, लेकिन जब बात आती है विमेंस के गेम में तो यहाँ पर देखिए फोर और सिक्स, यहाँ पर स्पिनर देखिए फोर और सिक्स यहाँ पर और थ्री और जीरो यहाँ पे, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर स्पिनर्स जो है वो ज़्यादा गेम में रहते हैं एज कंपेयर टू पेसर, ठीक है। पहला पॉइंट ये आपका ध्यान होना चाहिए। अगर पेसर्स को विकेट मिल रहे हैं, खैर वो तो विमेंस का गेम है तो कोई हम लोग कोई कुछ बता ही नहीं सकते कि यहाँ पर क्या हो सकता है, लेकिन जो पॉसिबिलिटीज़ है वो मैंने आपको एक्सप्लेन जो है वो कर दी है। चलिए अब हम लोग चलते हैं अपनी तरफ, अपने एनालिसिस की तरफ, किन को पिक करना है, किन को आपको अवॉइड करना चाहिए। गैबी लेविस अगेन कैप्टनसी कर रहे हैं क्योंकि लीलानी जो है वो इंजरी की वजह से बाहर है, नहीं खेलेंगे वो। हेड टू हेड में दो ही मैचेस हुए हैं दोनों ही साइड्स के बीच में, और दोनों ही मैचेस में इंग्लैंड ने विमेंस ने ही विन किया है। आयरलैंड वीमेन की तरफ से आपको अभी इनकी बैटिंग ऑर्डर में कुछ चेंजेस भी हुए हैं, आपको पता ही है। गैबी लेविस इनके लिए ओपन करेंगी, जो कि बहुत रेयर केस में बॉलिंग करती है। जो कुछ समझने का आपका है वो प्लेइंग इलेवन के अंदर ही है, क्योंकि स्टेट्स के बेस पे आप लोग टीम नहीं बना सकते, स्पेशली विमेंस के गेम के अंदर। कैप्टन गैबी लेविस है जो कि बहुत रेयर केस में बॉलिंग करती है, वो ओपन करेंगी एमी हंटर के साथ में, जो कि विकेट कीपर बैटर है, मस्ट होनी चाहिए, परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है इनका भी। ओल्डर पेंडरगास्ट है, ऑलराउंडर है, बेस्ट ऑप्शन बनती है स्मॉल कॉन्टेस्ट में कैप्टनसी की। प्लस ली पॉल है, बॉलिंग बहुत रेयर केस में ये भी करती है, लेकिन बैटिंग से ठीक ठाक कॉन्ट्रीब्यूशन है इनका रहता है। जब हम लोग अपनी टीम में गैबी लेविस को ड्रॉप कर रहे होंगे तभी हम लोग ली पोल को अपनी टीम में जो है कंसीडर करेंगे, अदरवाइज हम लोग क्या करेंगे, ज़्यादातर बॉलर के ऊपर जाने वाले हैं। रेबेका स्टेकोल अच्छी प्लेयर है, डाउन द ऑर्डर आकर स्कोर कर सकती है। मेगा कॉन्टेस्ट में एक आध दो टाइम में टीम में ट्राई करेंगे। सारा फोर्ब्स अवॉइड कर सकते हैं। केली विकेट टेकर बॉलर है और विकेट्स निकाल सकती है, प्लस बैटिंग के लिए जानी जाती है, बैटिंग भी कर लेती है, तो वो बैकअप भी हमें जरूर देगी। एलाइस टेक्टर बहुत ज़्यादा खास प्लेयर नहीं है। जैन मैग्यूर, फ्रेया सार्जेंट और एम एम मैग्यूर। एम एम मैग्यूर रिसेंटली अभी पता है पांच विकेट लेके गई थी against the England ODI cricket के अंदर, तो ये उस कंडीशन को देखते हुए आपके अपोजिशन जो रहेंगे वो पिक करके आएंगे और उस कंडीशन में रख भी सकते हैं। तो सार्जेंट प्लस मैग्यूर जो एम एम मैग्यूर है इनको प्रीफर किया जा सकता है, दो प्लेयर ही है। थर्ड में यहाँ से आयरलैंड कैली है, फिर यहाँ से एमी एटन, गैबी लेविस और ओल्डा पेंडरगास्ट, ये तीन और तीन छः ऐसे ऑप्शन बनते हैं जो कि आपकी जनता, जो कि आपके अपोजिशन होंगे वो लेके आएंगे। ठीक है, आपके अपोजिशन किनको नहीं लेके आएंगे वो होगा जैन मैग्यूर, ठीक है, पहला चीज, और ली पोल, ये दो प्लेयर रहेगी जिनको नहीं लेके आने वाले हैं। कैसे हम लोग रोटेट करेंगे उसको हम लोग जानेंगे। इनके लिए पावर प्ले में कोई फिक्स नहीं रहता है। वैसे प्रेंडरगास्ट, जैन मैग्यूर, फ्रेया सार्जेंट और एलाइस टेक्टर वो पावर प्ले में करेंगे। डेथ फेज में कैली आ जाएंगी, पेंडरगास्ट आ जाएंगी और जैन मैग्यूर है। अब यहाँ पे हो सकता है एम एम मैग्यूर से भी टीम बॉलिंग करा दे, बट प्रोबेबली जो बॉलर होने चाहिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये तीन बॉलर आपको दिख रहे हैं, तीन तो ये कंफर्म डालेंगे। फोर्थ नंबर पर केली है, ये भी अपने ओवर डालेगी पूरी। फिफ्थ पे ओला पेंडरगास्ट और एलाइस टेक्टर, ये सिक्स बॉलिंग ऑप्शन के साथ में टीम जो है वो खेलने वाली है। इंग्लैंड की तरफ से भी ध्यान रखना है, Tammy Beaumont as a batter खेलती है और ओपन करेगी हॉली आर्मिटेज के साथ में। पैक शोफील्ड है, ब्रायनी स्मिथ है। अब यहाँ से देखा जाए तो हॉली आर्मिटेज है, पैक शोफील्ड है, ब्रायनी स्मिथ, ये डोमेस्टिक क्रिकेट के अंदर तो बॉलिंग करती है लेकिन यहाँ बॉलिंग नहीं कर रही है, बट ब्रायनी स्मिथ डाल सकती है बॉलिंग। इंटरनेशनल में भी इन्होंने बॉलिंग डाली कुछ मैचेस के अंदर, एक दो मैचेस के अंदर, तो ये बॉलिंग डाल सकती है। बाकी एडम्स है, ऊपर बॉलिंग डालती है। कैटी जॉर्ज जो कि 2018 के बाद में वापस इंटरनेशनल गेम्स के अंदर बैक हुई, इंजरी वगैरह थी इनको। सैरन इस्माइल विकेट कीपिंग करेंगी, मैडी विलियर्स है, कैट क्रोस है, इजी वोंग है और यहाँ से महिका गोर है। यहाँ क्या हो सकता है, बैटिंग ऑर्डर में शफल पॉसिबल है। मैडी विलियर्स आपको इवन जॉर्ज एडम के बाद भी बैटिंग करती हुई नजर आ सकती है। उस कंडीशन में कैट जॉर्ज और सैरन इस्माइल और भी डाउन बैटिंग करती हुई नजर आएंगी। तो विकेट कीपर से आप लोग ज्यादा उम्मीद नहीं कर सकते सैरन इस्माइल से, इसलिए एमी एटर एक बेस्ट चॉइस है। ठीक है, इनके लिए बॉलिंग कौन करेगा वो बता देता हूँ। एडम्स है जो कि ऑफ ब्रेक बॉलिंग डालती है, बाकी ये तीनों महिका गौर, इजी वोंग और ये सब मेरी बॉलिंग करने ही वाली है। मैडी विलियर्स बॉलिंग करेगी और कैटी जॉर्ज इनके लिए बॉलिंग करेगी। और बहुत ज़्यादा अगर टीम बॉलर्स को यूज़ करी तो ब्रॉयनी स्मिथ बहुत रेयर केस में। बाकी एक दो तीन और तीन ये छह बॉलर आपको बॉलिंग करते हुए इनकी तरफ से भी नजर आएंगे। इनके लिए तीनों बॉलर रहेंगे, कैट क्रॉस है, इजी वोंग है, महिका गोर है, ये आपको नजर आएंगे पावर प्ले में। डेथ में आपको सेम बॉलर नजर आने वाले हैं। महिका गोर आपको पता ही है यूएसए से भी खेल चुकी है।
हेड टू हेड में ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है, मैं सीधा मैं चलूँगा अपनी टीम्स की तरफ कि कैसे टीम आपको बिल्ड करनी है। फिर भी आप लोग वेन्यू के स्टेट्स देख लीजिए, वेन्यू पे किसने परफॉर्म किया है। एमी हंटर है, ली पोल है और फिर यहाँ से ओला प्रेंडरगास्ट है, इन्होंने परफॉर्म किया है। और इंग्लैंड फर्स्ट टाइम इस वेन्यू के ऊपर खेलने वाली है, स्पेशली टी ट्वेंटी फॉर्मेट के अंदर, ठीक है। आ, मैं यहाँ से आपको हाँ ये चीज़ बता देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। एमी हंटर ये देख लीजिए कौन कैसा परफॉर्मेंस करता है। क्रिस्टियाना कुल्टर रेल जो कि अभी रिसेंटली ओडीआई क्रिकेट के अंदर खेली थी, ठीक ठाक परफॉर्मेंस था और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के अंदर भी अच्छा ये खेलेगी, मुझे ऐसी उम्मीद है। अगर खेलती तो भी सारा फोर्ब्स या ये इन दोनों में से एक कोई खेलेगा। बाकी जिसके नंबर्स आपको ध्यान में रखने हैं, बाकी तो कोई इतने खास ऑप्शन नहीं है। ली पोल देखो बहुत कम चांसेस में बॉलिंग करती है लेकिन कर जाती है, ठीक है। तो ये एक सबसे बड़ा रिस्क रहेगा, इनको रखना है या नहीं रखना है। गैबी लेविस के चांसेस कम ही रहते हैं कि ये बॉलिंग करेगी, लेकिन ली पॉल ऐसी ऑलराउंडर है जो कि बॉलिंग डाल देती है, तो ये आप लोग मेगा कॉन्टेस्ट में ही इनको ट्राई करेंगे। ओला प्रेंडरगास्ट बाकी तो ये मस्ट होंगी। एवा कैनिंग ठीक ठाक बॉलर है और खेलती हैं तो डेफिनेटली अपनी टीम के पार्ट में होनी चाहिए। शायद मैंने इनको प्लेइंग इलेवन में नहीं रखा है, देखो कैनिंग खेल सकती है, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोग। बाकी फॉर्म आप लोग देख लीजिए कौन कैसे बॉलिंग करता है, सारी फॉर्म्स आपके सामने हैं, कौन सा प्लेयर किस तरीके से प्ले करता है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। रिसेंटली ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का डेटा है, जिसका ओडीआई का उसके आगे ओडीआई मेंशन है, ठीक है, और जिसका ओडीडी का है उसका भी मेंशन है। बाकी जिसका जो है वो मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ किस तरीके से फॉर्म है, ठीक है, ये आप लोग देख लीजिए कौन कैसे विकेट्स ले रहा है। टाइम यहाँ से इन किन के ध्यान रखना है इंग्लैंड की तरफ से, आप लोग इंग्लैंड की तरफ से ध्यान रखेंगे। एडम्स लोअर द ऑर्डर आती है, टी ट्वेंटी डोमेस्टिक में खेलती है, लोअर द ऑर्डर आके स्कोर भी कर जाती है और और बैटिंग से भी बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूशन रहता है। बट यहाँ पर पोजीशन थोड़ा डाउन रहेगा तो बैटिंग से उम्मीद नहीं कर सकते, लेकिन बॉलिंग से जरूर ये ओवर डालेगी तो विकेट्स ले सकती है, ठीक है। बाकी कोई खास ऑप्शन नहीं है, आर्मिटेज वगैरह, पैक शॉफील्ड वगैरह ठीक ठाक ऑप्शंस होंगे क्योंकि बॉलिंग नहीं करेंगे ये मोस्ट प्रोबेबली। बाकी कोई चीज़ें बताने की ज़रूरत नहीं है। कैट क्रॉस है, इजी वोंग है, हैना बेकर, कैस्ट्रोपर पावली है, ये इनकी तरफ से इनको पिक करने की ज़रूरत नहीं है। मैं टीम की तरफ चलता हूँ, टीम कैसे आपकी जो है वो बिल्ड होने वाली है। टीम बिल्ड करने के लिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, मैंने एक टीम तो आपके लिए पहले से बिल्ड करके रखा हुआ है जिसमें टैमी ब्यूमोंट है, एमी हंटर को मैंने लिया है, गैबी लेविस है, पैक शोफील्ड क्योंकि जनता सेलेक्ट कर रही है, 77% सिलेक्शन है। अगर आप लोग रिस्क ले सकते हैं तो ब्रायनी स्मिथ को पिक कर सकते हैं क्योंकि वो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट के अंदर बॉलिंग करती है, ठीक है, पहले भी पास में भी बॉलिंग कर चुकी है एक दो मैचेस के अंदर, तो वो रिस्क रहेगा। शोफील्ड हो सकता है बॉलिंग ना करें, ठीक है।
तो एक रोटेशन यहाँ से यही कर सकते हैं आप लोग पैक शॉफील्ड के प्लेस में ब्रॉयनी स्मिथ को। बाकी एडम्स होंगी आपकी टीम में, पेंडरगास्ट होंगी, Mady Villiers, Ellen Kelly, Kate Cross, Maika Waugh, Izzy Wong, ये इनकी टीम बननी चाहिए आपकी। सेफर जाने के लिए कैप्टन पेंडरगास्ट सबसे सेफ होंगी, वाइस कैप्टन मैं कैट क्रॉस के साथ में जा रहा हूँ जो कि डेथ में बॉलिंग डेफिनेटली डालने वाली है। जॉर्ज एडम्स ओवर डालेगी लेकिन बैटिंग इनकी आए ना आए वो कंडीशन वाली रहेगी और विकेट्स में ऑफ ब्रेक बॉलिंग करती हैं, स्पिनर है, तो हो सकता है मैडी विलियर्स और एडम्स इन दोनों में ओवर डिवाइडेशन भी हो सकते हैं, ठीक है। तो मैं कैट क्रॉस जो कि डेथ में और पावर प्ले में बॉलिंग डालेगी उनके साथ में सीवीसी जो है वो करना चाह रहा हूँ। ये मेरी टीम है। स्मॉल कॉन्टेस्ट आप लोग इस टीम के साथ में खेल सकते हैं। अगर आप लोग मेगा कॉन्टेस्ट खेल रहे हैं तो आपको पता ही होगा कि टेमी ब्यूमोंट जो कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल फॉर्मेट के अंदर अच्छा खेलती है, शॉर्ट गेम के अंदर अच्छा प्ले करती है, अगर ट्वेंटी फाइव से थर्टी रन भी बनाती है तो इजीली हमें फिफ्टी पॉइंट्स दिला सकती है, पहली चीज़ ये, ठीक है। अगर आप लोग ये नहीं करना चाहते कि नहीं यार फिफ्टी पॉइंट नहीं चाहिए, कम एटलीस्ट हमें सेवेंटी के अराउंड पॉइंट चाहिए, कोई भी वाइस कैप्टन हो, तो फिर आप लोग पेंडरगास्ट एक सेफर ऑप्शन है और कैट क्रॉस एक सेफर ऑप्शन है, इनके साथ में ही सीवीसी करेंगे, ठीक है। अगर जो लोग रिस्क लेना चाहते हैं वो टेमी ब्यूमोंट के साथ में मेगा कॉन्टेस्ट के अंदर इस तरीके से जा सकते हैं। मेगा कॉन्टेस्ट तो क्या बोलूंगा, मिनी कॉन्टेस्ट में आप लोग जा सकते हैं और इसमें जो एक रिस्क मैंने लेने का आपको बोला है वो रिस्क आप लोग ले सकते हैं। पैक शॉफील्ड के प्लेस पे आप लोग ब्रॉयनी स्मिथ जिनका सिलेक्शन जस्ट चार परसेंट के आसपास ही रहेगा उनको इंक्लूड कर सकते हैं क्योंकि वो ओवर भी यहाँ पर डाल सकती हैं। अब इसमें ऐसे कुछ केस मैं बता देता हूँ जो भी मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। मैडी विलियर्स जैसी जो बॉलर है ना वो विकेट टेकर बॉलर नहीं है। अगर बैटिंग से या फॉर्म बैटिंग से स्कोर नहीं कर पाई तो हो सकता है ये आपको फिफ्टीन टू ट्वेंटी के अराउंड ही पॉइंट्स टोटली दे पाए। तो एक रिस्क आप लोग ये भी ले सकते हैं कि इसी टीम के अंदर मैडी विलियर्स को ड्रॉप करके आप लोग क्या कर सकते हैं, एक और एक्स्ट्रा बॉलर अपनी टीम में इंक्लूड कर सकते हैं, या तो फ्रेया सार्जेंट है इनको रख लीजिए, या फिर आइमा मैक्यूर जिन्होंने अभी रिसेंटली अच्छी बॉलिंग की ओडीआई क्रिकेट के अंदर उनको बैक कर लीजिए। तो ये भी आपकी टीम बन सकती है। एम मैक्यूर है और फ्रेया सार्जेंट थोड़ा एक्सपीरियंस प्लेयर है तो उनको भी बैक किया जा सकता है। ये दो है, इन दोनों पर रोटेट कर सकते हैं। तो कुल मिला के टीम आपका कुछ इस तरीके से बन रहा है। अगर आयरलैंड वीमेन जो है पहले बॉलिंग कर गई, देखो ये तो ठीक है इसको हटाते हैं, अगर आयरलैंड वुमेन पहली बॉलिंग कर गई तो ये हायर चांस है कि दो तीन से चार विकेट तो गिरने ही वाले हैं इंग्लैंड टीम के भी। तो उस कंडीशन में फिर हमें क्या करना पड़ेगा, सार्जेंट को अपनी टीम में रखना पड़ेगा, मैक्यूर को रखना पड़ेगा और इनके इनके प्लेयर तो लेने ही पड़ेंगे इंग्लैंड के, ये तीनों हमारी टीम के पार्ट रहेंगे। फिर यहाँ से क्रिस्टोफर पावली अगर खेलती तो हम लोग प्रीफर करेंगे, बैकर खेलती तो हम लोग ज़्यादा पिक नहीं करने वाले हैं। फिर यहाँ से कैली, मैडी विलियर्स ये हमें रखना ही पड़ेगा। ट्रैक्टर को मैं नहीं प्रीफर कर रहा हूँ, मैं यहाँ से Gaby Lewis only only batter pick कर रहा हूँ और ओनली बैटर टैमी ब्यूमोंट को अपनी टीम में रख रहा हूँ। अगर पहले बैट कर रही है टीम इंग्लैंड वुमेन्स की। अब पहला बैट कर रही है तो आपके पास में ऑप्शन खुल जाता है कि आप लोग जॉर्ज एडम के साथ में कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी कर सकते हैं। कब खुलता है बैटिंग में, बैटिंग आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो इसलिए मैं इनके साथ में क्या कर रहा हूँ, वाइस कैप्टन कर रहा हूँ। तो ये हमारी टीम बन जाती है मेगा कॉन्टेस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से, जहां पर 3 टू 4 विकेट्स डाउन हो रहे हैं इंग्लैंड वीमेंस के। तो हमने दोनों ही बॉलिंग जो डिपार्टमेंट थे उनको कवर कर लिया। अब हमें क्लियर पता नहीं है कि ये 4 बॉलर हमने लिए हैं आयरलैंड के, तो कौन एक विकेट कंफर्म निकालेगा, इसीलिए हम लोग कंफर्मेशन के लिए क्या कर रहे हैं, फ्रेया सार्जेंट को भी डाल दिया, एम एम मैक्यूर को भी डाल दिया, ठीक है। ये अपनी टीम बन रही है। होपफुली आप लोग एनालिसिस से बहुत अच्छी टीम क्रिएट करेंगे। अगर आप लोग थोड़ा सा और रिस्क लेना चाहते हैं मेरी तरह, जो कि मैं लेता ही हूँ, आप लोग मैडी विलियर्स की तरफ से, मैडी विलियर्स की जगह एमी हंटर को अपनी टीम में डाल लीजिए, ठीक है। ये और कैलकुलेटिव रिस्क होगा जहाँ पर एक आध कैचेस आता है हंटर के पास में, तो भी अच्छे ऑप्शन होंगे, तो भी हमारे लिए अच्छी ऑप्शन ये बन जाएगी। तो ये कुछ इस तरीके से टीम बन रही है। मैडी विलियर्स बहुत ज़्यादा विकेट नहीं लेती, इसलिए मैंने उनको अवॉइड किया है। मेगा कॉन्टेस्ट में खेल रहे हैं तो इस टीम के साथ में आप लोग उतर सकते हैं। वैसे तीनों ही टीम के साथ में उतर सकते हैं, मैंने दोनों डिफरेंट कैस आपको बता दिए किस तरीके से टीम बिल्ड होगी। होपफुली आप लोग बेस्ट टीम्स बनाएंगे। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.